दोस्तों, अगर आपका लक्ष्य विश्वविद्यालय में असिस्टेंट प्रोफेसर बनना है तो आपको UGC NET का एग्जाम क्वालिफाई करना होगा। हम आपके लिए लाए हैं UGC NET Economics के दो कोर्सेज, जिसमें आपको 100 प्लस वीडियो के अलावा chapter wise notes, test series और पास ईयर के क्वेश्चन पेपर मिलेंगे। इसके लिए आपको हमारी application Vishnu ECONOMICS SCHOOL download करनी होगी। वहां पर आपको UGC NET, PGT economics, assistant professor, UPSC economics optional आदि 250 से अधिक कोर्सेज मिलेंगे। इसके अलावा अगर आप फ्री नोट्स डाउनलोड करना चाहें तो हमारे एप्लीकेशन के स्टडी मटेरियल में फ्री नोट्स डाउनलोड का भी ऑप्शन है। तो PUBLIC FINANCE का लेसन नंबर 3 में आपको क्या-क्या पढ़ना है वो डिटेल हम इस वीडियो के अंदर आपको बताने वाले हैं। तो देखिए, सबसे पहले चैप्टर का नाम है Public Revenue, और इसके अंदर Public Revenue क्या होता है, गवर्नमेंट के Public Revenue के सोर्सेज क्या हैं, वो तो हमने टैक्सेशन में भी समझाया हुआ है। यहाँ पे बेसिकली Public Revenue के डेफिनेशन करा के आपको छोड़ दिया है। इसके अलावा एक प्रिंसिपल होता है, principle of social maximum advantage, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, अगर आप यूनिवर्सिटी लेवल पे भी हो तो भी बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके अंदर दो अप्रोचेज हैं, दोनों की दोनों अप्रोचेज हमने करवाई हुई हैं। डाल्टन वाली अप्रोच भी कराई है, मसग्रेव वाली अप्रोच भी हमने करवाई हुई है। तो ये आपको कवर करना है अच्छी तरीके से, रिचर्ड मसग्रेव की भी अप्रोच है। इसके अलावा आपको पढ़ना है टैक्स रिसीप्ट कौन कौन सी होती हैं, कैनन क्या है टैक्सेस के, यानी कि टैक्सेस का अच्छे टैक्स किसे कहा जाता है वो भी आपको पढ़ना है। टैक्स कैपेसिटी के ऊपर बच्चों आपको पढ़ना है। टैक्स कैपेसिटी का मतलब है कि आ, कौन व्यक्ति ज़्यादा टैक्स दे सकता है, कौन कम दे सकता है, कैसे पता चलेगा कि टैक्स कैपेसिटी कितनी है। बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है ये वाला आप बच्चों के लिए। इसके अलावा फैक्टर अफेक्टिंग टैक्स कैपेसिटी क्या है, देखिए पूरा सिलेबस हमने कवर किया हुआ है, बहुत डिटेल में हम आप बच्चों को पढ़ा रहे हैं और ऐसा नहीं है कि कोई एक टॉपिक मिस किया है, बहुत डिटेल में, शॉर्ट में नहीं करा रहे बच्चों, डिटेल में आपको पूरा का पूरा कोर्स करा रहे हैं। तो ये सब आपको हमारी एप्लीकेशन के माध्यम से आपको मिल जाएगा। इसके अलावा इफेक्ट ऑफ टैक्सेशन क्या है ये आपको पढ़ना है। इफेक्ट ऑफ टैक्सेशन के अलावा टैक्स बायोन्सी और टैक्स इलास्टिसिटी में क्या डिफरेंस है, टैक्स जीडीपी रेशियो क्या होता है। इसके अलावा dead weight loss of taxation, यानी कि टैक्सेशन से किस तरीके से डेड वेट लॉस क्रिएट होता है वो भी आपको पढ़ना है। और डेड वेट लॉस को डिटर्मिनेशन करने वाले कौन कौन से फैक्टर्स हैं, डिमांड एंड सप्लाई ही डिटरमाइन करता है, पर किस तरीके से डेड वेट लॉस डिसाइड होता है। इसके अलावा एक लेफर कर्व भी होता है वो भी आपको पढ़ाया हुआ है। इसके अलावा टैक्स इंपैक्ट, टैक्स इंसिडेंस और टैक्स शिफ्टिंग, और फिर टैक्स इंसिडेंस को कौन कौन से फैक्टर इन्फ्लुएंस करते हैं, डिमांड एंड सप्लाई में किस तरीके से इन्फ्लुएंस होता है, जैसे पहला है elasticity of demand and supply. इसके अलावा और भी फैक्टर्स हैं जैसे कॉस्ट इंडस्ट्री है, इसके अलावा मोनोपोली मार्केट है या परफेक्ट कंपटीशन है। इसके अलावा टैक्सेशन से संबंधित कई सारी थ्योरीज हैं वो हमने अब ऑलरेडी कवर कराई हुई हैं। Cost cost of service principle, ठीक है जी। इसके अलावा फाइनेंस थ्योरी ऑफ टैक्सेशन है, बेनिफिट प्रिंसिपल ऑफ टैक्सेशन है, ये तो बहुत इंपॉर्टेंट है बेनिफिट प्रिंसिपल ऑफ टैक्सेशन। इसके अलावा लिंडन का मॉडल कराया हुआ है वॉलंटरी चेंज का, ब्रा, ब्राउने का मॉडल कराया हुआ है, ये सब कुछ कराया हुआ है। मतलब एक एक चीज को बहुत डिटेल में बहुत ध्यान से पढ़ के डिफरेंट डिफरेंट बुक से लेकर हमने आपके लिए नोट्स और वीडियो तैयार कर रहे हैं। इसके अलावा एबिलिटी टू एबिलिटी टू पे प्रिंसिपल ये भी होता है टैक्सेशन का, वो भी हमने कवर किया हुआ है। तो बच्चों ये सारा कुछ हमने कवर किया हुआ है जो कि सिस्टमेटिकल तरीके से आपको हमारी एप्लीकेशन Vishnu ECONOMICS SCHOOL में मिलेगा। आप हमारे यूट्यूब चैनल के माध्यम से भी काफी सारी वीडियो को एक्सेस कर सकते हो, playlist में आपको वो वीडियो भी मिल जाएंगी। इसके अलावा मैं आपको बता देता हूं कि एप्लीकेशन में आपको वीडियो कोर्स के अलावा टेस्ट सीरीज, पीडीएफ नोट्स और बुक सब कुछ सिस्टमेटिकल तरीके से आपको मिलेगा। और अगर आप हमारी एप्लीकेशन डाउनलोड करते हैं तो आप फ्री में नोट्स भी वहां से डाउनलोड कर सकते हो दोस्तों। और मैं उम्मीद करता हूं कि आपको इस वीडियो से एटलीस्ट ये पता लग गया होगा कि लेसन नंबर 3 में आपको क्या-क्या पढ़ना चाहिए। इसके अलावा इस वीडियो, इस पूरे के पूरे चैप्टर को हम आगे वीडियो के माध्यम से कंटिन्यू करेंगे और यूट्यूब पे भी आपको कई सारी वीडियो मिल जाएंगी। इस वीडियो में इतना ही, थैंक यू।